हेलो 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 एब्रीवन आप सबका हार्दिक स्वागत है प्रियश्र विद्यापिट प्लाटफॉर्म के ऊपर मैंसल प्रियश पठेल क्या ओडियो वीडियो बिटक दोनों क्लियर है ऑडियो वीडियो बनने क्लियर छे चैट सेक्शन मां फटाफटी कई दो वीडियो बनने क्लियर छे चैट सेक्शन मां कई दो फटाफटी अब वीडियो बनने क्लियर आपनों छेल दो लेक्शर चैट यूट्यूब पर कल्थी फिजिक्सना सेशन अप्लिकेशन मां हसे अन्यूट्यूब पर जिकला सेशन था आच्छी बदा अप्लिकेशन मां आपने एडि कर देशूं। पीडियाप तो करीट देए छे लेक्शर पन बदा वीडियो पन एडि करी देशूं। तो आपनों छेल लो सेशन यूट्यूब पर छे अवे यूट्यूब पर सेशन नाई होए बदा सेशन आपड़ा आपने एप्लिकेशन उपर हसे ठीक चैट करिये तो आतनी शर्वात करी जाए शुरुवात यास और नो एप्लिकेशन में अगर आप लाइव नहीं आप आओगे तो क्या होगा जब भी लेक्शर खतम होगा उसके चार से पांच घंटे में प्रोसेसिंग होके आपको मिल जाएगा उसके चार से पांच घंटे में प्रोसेसिंग होके आपको मिल जाएगा वीडियो पीक चलिए करते हैं शुरुआज एलेक्टरिक फिल्ड विद्धूद च्खतरा अब एलेक्टरिक फिल्ड एक्चुल में है क्या कोई भी चार्ज है विद्धूद पार है मान लो यह चार् मानलो मैं कैपिटल क्यों मानलू तो उसके आजस्पास उसका असर असर मतलब influence होता ही होता है और उसी influence को बोलते है इलेक्टरिक फिल्ड विद्यूद्चे तरफ अब अगर वो आपको सरस्री रही जाओ तो यह अल्वेस बिटा पॉजिटिव यह अल्वेस क्या होता है हमेशा धन पॉजिटिव अजवाए ना चोटा टेंस्टु जीरो बहुत छोटा होता है जो इसके इलेक्ट्रिक फिल्ड मिद्यू छेत्र को हैरान परेशान नहीं करता वो उसके क्या बताता है कि आप इसको नजलिक ले जाओगे अगर रिपल्शन हुआ अपा कर्शन हुआ तो इसका मतलब यह भी पॉजिटिव है अगर एट्रेक्शन हुआ तो यह क्या हो जाएगा नेगेटिव हो जाएगा ना क्यूंकि यह तो अल्वेस पॉजिटिव रहने वाला है तो पॉज कितना लगेगा पहले तो इका फार्मिला क्या है तो f by q naught है ना इका फोर्मिला क्या है भाई f by test charge force upon test charge अब force कितना है के q q naught upon r का स्क्वर्ड है ना q q naught upon r का स्क्वर्ड अपन Q-not Q-not से Q-not मरेगा तो E कितना आएगा भाई के Q अपन R-square यह क्या आगए अपना E का equation आगया के Q अपन R-square अब E बनाबर F by Q है E बनाबर F by Q-not है इसका unit क्या आएगा Newton पर कुलम क्या आएगा इसका unit Newton पर कुलम दूसरा इसका unit क्या आएगा खास ध्यानवेर दे दो Newton मतलब क्या होता है V बराबर अडे यह chapter 2 में एक formula आएगा V मतलब potential तो potential मतलब walled upon meter तो आप इसको क्या लिख सकते हो walled upon meter भी लिख सकते हो तो यह formula भी याद रखना है MCQ में काम आएगा यह तो मैंने बोली दिया याद रखना है अब तीसरा भी एक formula है W बराबर VQ good set की series में हमने सारे बताये थे W बराबर VQ तो V क्या होगा भाई W by Q माने Joule per coulomb W by Q मतलब क्या होगा Joule per coulomb इसमें डाल दो watt की जगा पे Joule per coulomb into meter हो जाएगा तो यह ध्यान में रखना इतने सारे इसके unit है इसने सारे इसके unit है सबसे पहला unit मैंने कहां से बनाया Force per charge तो Newton per coulomb Newton मतलब volt coulomb मतलब sorry V बराबर ED से E बराबर V by D तो volt upon meter भी बना दिया अब बिटा volt क्या है तो W upon Q W मतलब Joule upon coulomb तो मैंने यहाँ पे डाल दिया Joule upon coulomb world की जगा पे into meter as it is ठीक तो यह अपना main equation हो गया इतने सारे formula's है यह point charge का electric field है बिंदू वत विद्यूद भारनू विद्यूद च्छेतर point charge हाँ कोना मते छे point charge point charge मतलब बेटा क्या बिंदू वत विद्यूद भार क्या बीजाना तो हजी छेज dipole, bipole यह बदू तो आगड़ आऊशन आऊशे बराबरा point charge नू तम ने की तू point charge नू चे electric field होई बेटा यह proposal तो सु है R square proposal तो क्या होता है भाई R square खास दियान में रखना proposal तो क्या होता है R square ठीक, चलो next अब आथा है इसमें super position super position for electric field कल आपने super position करियो तू force माटे करियो तू, कल जो super position किया था वो force के लिए किया था आज हम जो super position करेंगे वो किस के लिए करने वाले है electric field तो दोनों में confusion create मत करना जाए super position अटले तो आना था है ना यू ना था है super position माट बनने आई शक्क है super position अटले संपात पढ़ानो सिद्दान कौनो संपात कौना आनो सिद्दान इसको बोलते है गबराला नहीं है सांती से देखेंगे चलो देखते जाना मेरे को ये मेरा q1 charge ये मेरा q2 है और ये मेरा q1 है सबका ये p point पे net electric field find करना है p point पर सु find करूँ छे परिणामी विद्युद छेत्र find करूँ छे net electric field find करूँ छे तो अब आपने सु करीज हो फिर इसका इस तरफ होगा सबके नाम लिख दूँ में यारे से नाम e1 ये मेरा क्या हो जाएगा e2 और ये मेरा क्या हो जाएगा eN हो जाएगा दूसरी चीज़ सबके अंतर ये क्या अंतर होगा r1 p ये क्या होगा r2 p और ये क्या होगा rn p सारे distance भी अपने major कर दिया है ना सब के अंतर भी हमने लिख लिए है अब electric field निकालना है अब पहले theory लिख लो theory आपको थोड़ी खुद से लिखनी है भाई next week में test आ जाएगे next week से अभी अपना जब application में switch हो जाएगे तो test शुरू हो जाएगी तो next week से ready रहना test के लिए physics की भी आ जाएगी chemistry की भी आ जाएगी है ना तो next week से test आ जाएगी तो अपने test लेना शुरू करेगे theory में क्या लिखना है कि वह ग्यूवन चार्ज है क्यूटू चार्ज है अब टू क्यूएण चार्ज है हना सबके पी तक के distance लिख लो क्यूवन का भाई आरवन पी है अंतर अंतर आनू आटू पीछ है एजरी ते क्यूएण नूस हो जै आरेन बदन अंतर मीता में सरस्रित अंतर आद लख हो नाइब पह choosing फिफ पॉइंटत पास से नियक टियंक टूं फाइंण 你 इंक टृटटरी फिल्द पांड व सीच एल करूं ने अट एलेक्टरिक फिल्ड फाइंड खारूं जो टू आप क्यासे करेगे फिलिखने का इलेक्टरिक य हैं फुखां 8.P due to Q1 charge, गुजरादी विडियो, Q1 विध्यूद भार्नाली दे, Q1 विध्यूद भार्नाली दे, P बिंदू पासे विध्यूद छेत्र, हमना आज आपने फॉर्मिला सीक्या, कौन सा फॉर्मिला सीक्या बाई? E is equal to F by Q, सीखे न, E new to 1 is equal to F1 by Q0, यह अपने सीखे, लेकिन सवाल यह आएगा, सवाल यह आएगा, सवाल यह आएगा, कि F कैसे निकाले, क्यूंकि F निकालने के लिए, लॉजिक समझो, F निकालने के लिए, दो चार्ज चाहिए, बे विद्यूत पार होई, तो बढ़ मोड़े, बे विद्यूत पार होई नहीं, तो बढ़ की मोड़े, लॉजिक समझा था मैं? तो आपड़े सू करी सू, P पासे एक टेस्ट चार्ज मुखी दई सू, Q नॉट, सू मुखी दई सू, टेस्ट चार्ज, बराबर यहनू काम खाली, फोर्स लगाईन जतू रह वालू, यहना फोर्स नू काम करीन जतू रह वालू, तो शलो, फोर्स लगाई दिया, के Q1, Q नॉट अपॉन, आर वन पी, स्क्वेर, यह दायू भई, आर वन पी के, आपने की वी दिता लग्यू भई, मित्रो, कुलम लो इन वेक्टर फॉर्म, यह दायू न, के Q1, Q नॉट, आर वन पी नो स्क्वेर, आर वन पी के, अपन क्यू नॉट, अब इसको सिंप्लिफाई कर दो और एक कितनी पावर हो जाएगी भई, तीन पावर हो जाएगी, आके न, यह आपको आना चाहिए हो भई अब तो, यह आपको आना चाहिए, यह मेरे को क्या मिल गया भई, इवन बोलो, इसमें किसी को दिक्कत है, यह इवन में किसी को दिक्कत है भई, जल्दी जल्दी ये इवन में भाई लोग किसी को दिक्कत है happy birthday sir बोलो मेरा बड़े कहाँ पर है happy birthday sir very good बोलो भाई इतना दिक्कत है application मात बेच चाल से बड़ाबर आप तो demo चाली रही है बेचर लेक्चर अच्छे आज इसकाई जी दूने कि आज छेलो लेक्चर चे यूटूब पर अवे बदू अप्लिकेशन माँ अवे बदू अप्लिकेशन माँ अवे बदू अप्लिकेशन माँ ठीक अवे आपना डेमो पती गया अवे एक रिजल्टाव से तेरा अलग थी डेमो लाईसू अवे अलग वाच्छे एक बे लाईसू पाच्छा एमके पचास ठेका पब्लिक थी बदर पब्लिक ये वीच एक साई फेल तो थवा दो मने बराबर मना खाड़ाम पड़वा दो पची तमें हाथ पकडिन बार काड़ो आपने हमना माटे पची काड़ी जो बराबर बेच तो एप्लिकेशन माज रहा से यूट्यूब पर नहीं होई बराबर चलो अवे इलेक्ट्रिक फिल्ड सेम कहानी एट पॉइंट पी डूट्यू का चार्च क्यूट्यू चार्च ना बुझ जाती मैं लखी नक्षो सेम तो सेम अवे तमार जाते लखवान उचारी हो वो तो तो तमने इन कापी थो एट्यू बराबर अवेफटो अपान क्यू टा लिखेती जहाँ पर बाकी थो नॉट को तो नॉट रहने देगे 1 को खाली 2 लिख देगे सब जगा पर 1 को 2 लिखेगे तो answer क्या आएगा बबु आ यहां बभई बबु राओ answer क्या आएगा क्यों 2 R2P का square cube into R2P vector यह मेरा into आजाएगा into अब मेरा last QN अब paper बना करता हो भई फिलो साहिब माग नहीं आप है तो KQN RNP का cube RNP vector that's it अब net electric field कैसे लिखेगे बाई net E at point P परिडा मी चुब विद्यू छेत्रा P point पास है तो E net सब का plus करने का E1 plus E2 up to E1 जो भी अंसर आए वो अंसर खाली लिख दो बोलो clear है बोलो clear है बोलो यहां तक clear है आके ना यहां तक clear है बोलो हाके ना यह अपना net electric field का फंडा सेट हो गया आपका पहले clear है तो मैं जाओ इसमें अगे सम्स में बुक निकाल दो तो सम्स की शालू करते हैं खेती सम्स बहुत अच्छे है पहले दूसरे चेप्टर में आते बहुत कम है लेकिन करने तो पड़ेगे चेप्टर नमबर बन चेप्टर नमबर बन का सवाल नमबर फोर चलो सबसे पहले सवाल नमबर फोर पे जाओ illustration नमबर फोर illustration नमबर फोर में क्या बोला है मैं आपको समझा दे जाता हूँ और बता दे जाता हूँ illustration नमबर फोर उदार नमबर चार तब नहीं कि दूचे के बेस पी अर्च है पढ़ते जाओ अच्छा है दो स्पी अरे जिसकी सेम रेडियास है अना ए और बी इसके उपर चार्ज क्यू ए इसके उपर चार्ज क्यू भी और दोनों के मीच का जो सेंटर टू सेंटर का डिस्तंस है वो दस सेंटिमेटर है तो यहां पर फोर्स कितना लगेगा भाई तो फ्रम कुलंब्स लॉग कुलंब अनुसार कुलंब अनुसार कुलंब भाई सू क्या जा भाई क्या बढ़ाबर के क्यू ए क्यू बी अपट डिस्टंस नो स्क्वेर आऊ क्या जा जा नूँ अन्य आर सपोस कर लो बराबर मैंने इसको क्या सपोस कर दिया भाई आर मैं दस नहीं लिखूगा हैना मैं इसको आर बोल दूगा क्यू कि मेरेको क्यू ए और क्यू भी वैसे भी नहीं दिये अन्य तो क्यू ए न क्यू भी आप यतना आज सुकर आपने दस लखी है बना अब आप धनली है हवे अन्य सुगिदू आनन नंबर वन आपी देए हवे अमने वह गिदू के ए ने ए नो स्पर्ष करावानों जे पर्स सी जोड़े कौनी जोड़े वही सी जोड़े अन्य असले स्पर्ष करावानों जे न झोड़े कि ए बी ऊपर तो क्यू भी जेुए डी ऊपर कसू नाती जीरो है तो अमें आप बने ले तामें टाच कराओ rules जरा जरा टच मी टच मी टच मी यहों टच तमें कराओ तो सूथाई सूथाई दोनों चार्ज का प्लस डिवाइट बाइट बाइट जो रेडियस सेम होए आपने गुजकेट में किदू तो जो रेडियस सेम होए तो सूथाई बनने अनू प्लस डिबाइड बाइटू QA प्लस जीरो बाइ आज distribution थाई विद्यूत बार नू चार्ज नू डिस्ट्रिबिशन QB प्लस जीरो बाइटू तो यह क्या अवे होगा भाई QB बाइटू ठिक यह चार्ज का distribution बोलते इसको तो अवे A और B ने पाचा नजिक लावा ना चा अवे A और B पाचा नजिक लावा तो अवे A उपर किटलो थे गयो भई QA बाइटू B उपर QB बाइटू अवे किटला distance है लाया खबर चे 5 cm है अवे 5 cm है मुक्या तो एक्चुल में पहले 10 था अभी 5 हो गया तो नया distance कितना हो गया R बाइटू हो गया अगर आपका R 10 है आपका R अगर 10 है तो 5 मटलब R बाइटू ही हो जाएका ना तो यह आपको नया distance मिल गया अब लगने वाला नया force निकालो यह F डेस कितना आएगा Q1 Q2 R डेस का स्क्वे है अपकी तो अच्छे से लिखते है F डेस बराबर के QA डेस QB डेस R डेस का स्क्वे सारी value ना डाल देते हैं अंदर QA डेस कितना है भाई QA बाइटू QB डेस कितना है QB बाइटू और R डेस कितना है R बाइटू का स्क्वेर है ना QA डेस कितना है QA बाइटू QB डेस कितना है QB बाइटू R कितना है R बाइटू का स्क्वेर है इसको करते है सौल दो का स्क्वेर चार दो-दो के साथ मरेगा तो यह आएगा KQA QB upon R का स्क्वेर तो यह तो सेम टू उ सेम force पुराना वाला ही वो लिए इतना क्लियर है हां के ना तो ना या सम करते हैं कोई डाउट नीट माटे ना वीडियो नहीं आवे तैयारी करी तो चालो दंज है ट्रू दंज है ट्रू ओके चालो नेक्स एना पचीनों सवाल 5 नमबर 5 नमबर इलास्ट्रेशन नमबर 5 इलास्ट्रेशन नमबर 5 में क्या बोला है समद्ना उदार नमबर 5 तब नेक्स ट्राइंगल आपे और यह ट्राइंगल में तीन क्यू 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 है और बीच में कैपिटल क्यू है नाम जो दिया है मैं वहीं लिखता हूँ क्यू अब बराबर क्यू क्यू टू बराबर क्यू क्यू थी बराबर क्यू और बीच में रखा एक्जेट क्यू सेंट्रोइड पे इसके उपर नेट कितना फोर्स लगेगा वो निकालना है बराबर नेट फोर्स अमार नाखवानू छे बराबर तमार सू नाखवानू छे नेट फोर्स सोधवानू छे बिए बीटो वित्रो थोड़ ओक मने टाइम आपो चल्दा मेरे को ये क्यू के उपर फोर्स लगाना है कितना लगेगा तो अब वन बाई वन दिमाग लगाओ मैंने आपको क्या सिखाया था कि अगर सेम विद्धियू पार है सेम चार्ज है तो रिपल्सम होगा मतलब ये और ये अगर मैं मान दू तो ये उसको धक्का मारेगा उपर भी धक्का लगेगा लेकिन मेरे को ये capital Q पर निकालना है सेम टू सेम ये वाला Q2 इसको धक्का मारेगा चल भाई बाग तो ये तोटल इतने धक्के लगेगा मतलब ये 1 Q के उपर 1 लगाएगा Q के उपर 1 तो पहले जिसके उपर लगता है जो लगाता है वो उसके बाद Q के उपर 2 लगाएगा तो ये क्या आएगा उसके बाद Q के उपर 3 लगाएगा तो ये क्या आएगा इतना अपने को पता चलना चाहिए इतना पहले पता चला भाई इतना most important है दोनों तरफ होगा, दोनों तरफ, उपर भी जाएगा, नीच अरी किन हमें इसके उपर बोला एक दक्का इस तरफ, एक दक्का इस तरफ एक दक्का नीच है, FQ1, ये क्या होगा, FQ3 और यह क्या होगा इतना फोर्स लगेगा बोलो clear है इतना सबसे पहले बोलिए भाई इतना clear है के नहीं है बता दीजिए बता दीजिए बता दीजिए चल्दी बता दीजिए चल्दी बताईए भाई clear है इतना कमेंट करके बताइए नहीं क्या हाँ दिक्कत है भाई वो बताऊ दिक्कत कहा है चलो देखो अब क्या करेगे इन दोनों का net निकालेगे सबसे पहले आप इसको भूल जाओ एक बंदे को भूल जाओ है ना एक इस बंदे को नीचे वाले को भूल जाओ इन दोनों का नेट निकालते हैं इन दोनों का नेट कहां पर जाएगा पहले तो यह एंगल यह 30 इक्विलेटर ट्राइंगल है भाई एल और यह 30 यह 30 एक चुल में 60 होता है तो आधा तो 30 होगा न तो यह कितना होगा 120 होगा यह 120 मतलब यह भी क्या होगा भाई 120 होगा तो इसके बीच में यह एंगल कितना होगा भाई 120 नेट कहां पर जाएगा बीच में जाएगा मैं पहले दो का ही ले ला हूँ दो का वान और ठीक टू और ठीक यह नेट जाएगा ठीक अब यह फोर्स कितने हो गया हम पने फोर्स जुन लेते हैं मैं इसको suppose कर लेता हूँ X X और X तो यो फोर्स कितना होगा Tuka कि च्छोटा वाला Q बढ़ा वाला Q अपन X का सवेर ये भी चेक कर लो ये च्छोटा वाला Q बढ़ा वाला क्यू अपन X का सवेर हम उसको suppose कर लेते है F ये भी मेरा F सारे मेरे F ये भी मेरा F ये भी मेरा F तो F net का formula क्या था? यान आया F square A square plus B square plus 2AB cos θ cos कितना वाई? θ घृटा एप स्क्वेयर प्लस स्क्वेयर प्लस टू एक कॉस थिटा पॉस 120 कितना होता है मांपना आंसर एफ किसका अंसर आया यह उपर वाले दो का अजी बिया नोज आंसर आपने मोड़े होश बराबर आ बंदे नो आ बंदे नो आंसर मड़ी ग्रेफ टू थी उपर किटलो मोड़े हो भई एफ आजी नीचे एक तो लागेच छे ना क्यू उपर बराबर है ना कैपिटल क्यू के उपर दोनो फोर्स कैसे है भाई अभी इकवल एन ओपोसी इकवल ओपोसी इकवड आपोसी मंटला बनने बढ़ो समान अनेभी रूद्ध दिशा मा sledने बढ़ो समान अनेभी रूद्ध दिशा मा तो एक भी जानी असर ने सु करे नाबूत कर से ने तो net force Q उपर सु लाग से on Q is equal to 0 कोई जातनों force लाग से नहीं किसी भी तरह का बॉड लगेगा नहीं clear है हाके ना clear है हाके ना बोलो बोलो हाके ना बोलो बोलो चमज में आया sum तो इसका मतलब क्या हुआ पता है इस sum से के बहुत कोई symmetric है geometry जैसे के triangle है rectangle है square है सबके corner पर same charge पड़े है सामान विद्यूद बाल तो center पर always force 0 center पर हमेशा force के टू लग से बाई 0 center पर always लगने वाला force कितना होगा 0 यह से याद रख लेने का center पर हमेशा के टू बढ़ लग से 0 simple साधिवाद नो बकवास उसके बाद चलो ऐसा figure है उसके बाद कही समय illustration number 6 उदार number 6 तमने triangle आपे होगा फरी थी नहीं मस्तमा जानों मुट्टो triangle बना इस वच्चे आव ट्रेंगल आपे होगा आई प्लास क्यू चे आई प्लास क्यू चे और नहीं माइनस क्यू चे बाद 10 उपर force द्वानों चे सबसे पहले distance अब का l कुछ बोला ना हो तो l ले लेने का कुछ बोला ना हो बाई तो क्या ले लेने का l ले लेने का ठीक अब देखो मैं पहले इसके उपर निकालता हूँ मैं इसको 1 बोल देता हूँ इसको 2 इसको तो यह 2 इसको धक्का मालेगा भाई तू दूर जा मेरे से दूर जा एफ 1 2 और यह कितना लगेगा तो भाई के q square upon L square लगेगा चेक कर लो के q in to q मतलब q square L square लगेगा अब इस वाले को यह वाला अब ना नस्दिक बुलाएगा मेरे पांस आजा एट्रेक्शन होगा ना आजा यह क्या होगा भाई वन के उपर ठीकी वजासे चार्ज की वेल्यू माइनस कभी नहीं लेगे रीजन माइनस तो क्या दिखाएगा भाई आकर्शन क्या पार्शन एट्रेक्शन के रीपल्स इक्याइड़ टाइंगल से तो आए केकलो थसे भाई 120 थसे तो आहां हुँ सोदी लोग F1 तो थाए अंडर रूट F2 स्क्वेर प्लस F2 एफ एफ कोस के लोगा था से 120 कोस वंट वेटी माइनस वन बाइटू थाए माइनस वन बाइटू इले टू-टू मरी जा है तो F2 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 तो 3 F2 F2 सुरी यह माइनस हाउसन चला आप पनी श्टेप काप या तो आपड़ों कपई क्यों F square plus F square minus F square तो आसु वज से under root F square तो आनो answer सु आउ से F अवे आनो जो या बजु वाड़ा भाईनो तो A plus से A plus जाने धक्को मार से भई तू दूर जा मारा थी भई 2 के उपर 1 की वज़ा से और ये कितना होगा K Q square upon L square होगा न ये 2 के उपर 1 क्या बोलेगा दूर जा जैसे इस 2 ने इस 1 को इस तरब दक्का मारा था same to same ये 1 उस 2 को उस तरब दक्का मारेगा फिर ये 2 को ये नसदिक बुलाएगा नसदिक आजा बाई आजा मेरी गाड़ी में बैच जा बुलाएगा न ये क्या होगा 2 के उपर 3 की वज़ा से तो क्या होगा क्यू स्क्वेर अपॉन L स्क्वेर इसको भी हम F ले लेगे इसको भी हम F तो अभी अभी सिखाया, net बेटा कहां पे जाएगा बीच में तो F2 क्या होगा under root F square plus F square plus 2 F F cos 120 ही होगा एंगल तो बेटा बीच में कितना होगा 120 वो तो सेमेट्रिक है ना जियोमेट्रिक सेम है मिरर इमेज 120 आई यहां सो आउसे साँ हीट तो 128 एटले माइनस 1 तो आनो अंसर पाचो F जाओ से जिटलो इहां तो इटलो बोलो अटलू clear अंसर सेम आई इसो दी clear ओके माइनस क्यों हो जोई है तो माइनस क्यों है तो बन्ने नजिक बोलाओ जब नजिक आई जा ये भी नजिक बोलाएगा F3 के उपर 1 की वज़ा से KQ स्क्वेर अपान L स्क्वेर सेम तुसिम ये भी नजिक बोलाएगा 3 के उपर 2 की वज़ा से KQ स्क्वेर अपान L स्क्वेर तो नेट बेटा कहाँ पर जाएगा बीच में है ना F3 लेकिन इस बार एंगल कितना होगा 60 डिगरी तो ये मैं यहाँ पर निकालता हूँ F3 वराबर F स्क्वेर प्लस F स्क्वेर प्लस 2 F F कॉस 60 इसको भी मैं F सपोस कर लेता हूँ इसको भी मैं F सपोस कर लेता हूँ है ना तो ये क्या हो जाएगा F स्क्वेर प्लस F स्क्वेर कॉस 61 बाई 2 तो 2 मरेगा तो इतना बचेगा तो आंसर क्या आएगा रूट 3 है तो यहां से एक चीज बेटा याद रखो क्या याद रखो कि अगर कहां पे लिखू अगर force same force के magnitude बेटा same है theta 60 degree है तो answer क्या होगा root 3f theta अगर 90 degree है तो क्या आएगा अभी आप बताओ चलो और 120 है तो कितना आएगा 120 तो f 60 degree तो root 3f 90 degree अगर एगल होता तो कितना answer आता चलो comment में बताओ 90 degree अगर एगल होता भाई लोग तो कितना answer आता बताओ 90 degree में कितना answer आता भाई बताओ चलो कोण मने कैसे 90 degree होता अज़ाब आउसे 10 degree होतास जवाब आउसे क्यों एंगल जो बेटा 90 डिग्री होए तो सु अंसर आवे क्यों राज जो इन बेठा जो तुमारा अंसर नी F स्क्वेर प्लस F स्क्वेर प्लस 2 F F कॉस 90 अबर यह में तमने हींट आप ही दी दिया वे तमार मन क्या वानुक्सु अंसर आवे F स्क्वेर प्लस F स्क्वेर प्लस 2 F F कॉस 90 तो अंसर सु आवे जल्दी थंडी थंडी कमोरियों का मौसम आया जल्दी भाई आंचर बोलो टाइम जाई रही हो शे चालतू असर आवे ना चाली यह क्या रहे बोल सो अले आटलो तो जब आपो इह हों F स्क्वेर प्लस F स्क्वेर प्लस 2 F F कॉस 90 सु थाई सादु रूट सिंप्लिफिकेशन करो तो अंसर सु आवे मैं दमने हिंट आपी दिदी आटली f square plus f square plus 2 f f cos 90 आटलू तो बोलू चू यहनू simplification करीं सु अंसर आवे जम 120 मा f आयो 60 मा root 3 f आयो इविर तो 90 degree मा शु आंसर आवे root 5 f क्या थी आ रहे है root 5 f cos 90 नी value सु थाई cos 90 नी value सु थाई root 2 f चलो root 2 f देखो cos 90 होता अगर ठीटा 90 degree होता तो क्या आता है f square plus f square plus 2 f f cos 90 cos 90 0 होता है 0 होता है तो यह पूरा 0 हो जाएगा तो f square f square 2 f square तो answer क्या आएगा root 2 f forum ने सही answer बोला forum का answer सही है root 2 f इतना दो बिटा easy है cos 90 की value अब आपको नहीं आती है तो आपका सुपड़ा साब cos 90 की value 0 होती है basic maths के lecture एड़ कर रहा हू course के अंदर basic maths के compulsory सबको देख लेने है compulsory सबको देख लेने basic maths के जिसमें differentiation आ जाएगा integration आ जाएगा सब कुछ आ जाएगा हाँ ना चलिए तो इसमें अभी कोई doubt किसी को इसमें अभी कोई किसी को doubt भाई doubt anyone अब सुन लो application में lecture live कैसे आपको देखने है कल से अपने जो lecture होगे वो application में होगे कैसे देखने है physics का physics में होगा chemistry का chemistry में होगा maths का maths में होगा application में जब आप course open कर रहे हो अगर आपके पास है तो देखो यहाँ पर मैं भी आपको देखके बताता हूँ जैसे ही आप course में जाते हो आपको इतने teen tile मिलते है course के अंदर आपको एक्जेट बता देता हूँ ताकि confusion नहाँ रहे है आपको एक्जेट बता देता हूँ ताकि confusion नहाँ रहे है उसके बाद होगा live उसके बाद होगा telegram तो देखो यह telegram तो कुछ काम का नहीं है आपका हमने तो whatsapp group बनाए हुए है तो अभी हम engineering में telegram groups बनाते है अभी तो हमने whatsapp group बनाए है तो telegram आपके काम का नहीं है जैसे ही live stream हम generate करेगे advance में तो वो यहाँ पे आपको show होगी live के अंदर जब live session शुरू होगा तो वो भी आपको live के session में शुरू होगा देखो यहाँ पे live में फिर वो live खतम होने के बाद यहाँ तो आपको दिखेगा ही दिखेगा अंदर folder में भी दिखेगा हम जिस folder में उसको रखेगे हम जिस folder में उसको रखेगे उस folder में आपको show होगा मतलब कि मानलो chapter 1 चल रहा है तो हम उस chapter 1 के अंदर ही वो live का setup रखेगे मतलब live शरू होगा तब आपको ये section में दिखेगा खतम होने के processing होने के बाद यहाँ पर जो भी chapter होगा उस folder में आपको show करेगा वो कब show होता है जैसे live खतम हुआ मानलो मैंने 2 गंटे का live किया तो वो 5-6 गंटे processing के लेता है मैंने 5 गंटे का live लिया तो वो 10 गंटे की processing लेता है तो live खतम होने के मानलो अपना lecture 8 गंटे का ही होगा तो most probably 2 गंटे के बाद वो session वहाँ पे आ जाएगा maximum 2 गंटे के बाद तो अगर आप live joint नहीं कर पाते हो तो कोई दिक्कर नहीं 2 गंटे के बाद उसका recording मिल जाएगा जिसमें quality change का option आएगा speed का भी option आएगा live के अंदर speed का option नहीं आएगा quality change का option आएगा live के अंदर आप सेम के यूटूब की तरह question पूछ पाओ के teacher को delay जरा भी नहीं होता है यूटूब में थोड़ा delay है अपनी application में थोड़ा सा भी delay नहीं है मैं यहाँ से बोलूगा आप तुरंत बोलोगे तुरंत अंसर दोगे यहना no delay है यहना बहुत कम delay यहाँ आपको यहाँ पर दिखेगा वह खतम होने के बाद record date में चला जाएगा live में तो रहेगा ही रहेगा लेकिन हम record date को follow करेगे फिर live खतम होने के बाद तो वहाँ से आपको proper सब कुछ मिलेगा ठीक टेस्ट के लिए हम क्या करें कि जो whatsapp group बनाए है उसमें हर संड़े आपको time table दे देगे कि यह next week का time table है lecture तो रोज रहेगा लेगिन कभी कभी कोई teacher की availability ना रहे तो वहाँ पर teacher time change करता है teacher time change उसमें सबसे जादा मेरी भी problem होगी क्योंकि मैं अखिला ऐसा बंदा हूँ जो बहुत सारी batches के अंदर अभी चला जाओगा जैसे कि कल improvement की 3 batch चलेगी online एक चलेगी offline गुजरात English की दो चलेगी तो तीन improvement की batch हुई हमने vacation course launch किया उसमें भी मैं हूँ तो चौती batch मेरी हुई आप batch count करना एक दो तीन चार फिर 11th की और 12th की एक एक batch English medium गुजराती medium तो एक, दो, तीन, चार और batch और engineering की एक batch और एक नीट की चल रही है कि नीट तो last week में end है तो total 9 batch के अंदर मैं हूँ तो मेरा time ही थोड़ा बहुत change होगा तो वो हर Sunday हम आपको पहले से वैलिन advance बता देगे ताकि आपको कोई दिक्कत रहे नहीं तेस का schedule हर week में आपको मिलेगा वो Sunday को मिल जाएगा तेस का paper group में आएगा आपके parents आपको देखो मैं आपको ऐसा बोलता हूँ कि parents आपके सामने बैठे हो तो यह आप चोरी ना करो ऐसा नहीं है आप अपने इमांदारी से आपको paper लिखना है आप बहुत अच्छा paper लिख लोगे हम चेक करके 20 out of 20 marks भी देगे तो उससे बिटा आपको कोई medal नहीं मिल जाने वाला है आपको आपका self evolution करना है तो सही लिखना जितना आता है उतना खुद लिखना parents हो के ना हो मैं तो ऐसा बोलता हूँ अब आपको improve करना है तो आपने इसा निश्रही किया है कि मैं improvement exam देगे mark change करूगा तो आपको थोड़ा serious खुद बनना पड़ेगा पहले तो तो आप खुद से अच्छे proper paper लिखना PDF बना कि हमें share करना हम उसको check करके next stage से पहले आपको वापिस देगे और WhatsApp group में ही वापिस देगे ताकि कुछ miss out कहीं पे हो नहीं ठीक तो एक group में ही सारी च लिखेगा तो इसका कुछ हो नहीं पाएगा तो अभी आपको कोई doubt है तो पुछ लो फिर हम session को खतम करते हैं फिर हम session को यहाँ पर खतम करते हैं किसी को छोटा सभी कोई doubt है तो बता दीचिए टीचा में तो किसी को पताकुए आपकोई done, okay, तो कल से शुरुवात करते है application के अंदर, धूम गड़ा का बरते इस week में result आता है तो ठीक है, नहीं आता है, तो next week में तो वैसे भी आने वाला है, अभी इस week में chance को कम लग रहे हैं, दीख नहीं रहा है, है ना time table हर Sunday WhatsApp group में आएगा time table हर Sunday WhatsApp group में आएगा अब clear अभी इस week के तो lecture आपको पता है ना कल physics है, फिर दो दिन chemistry है तो इस week में तो अभी भी चलने वाले हैं, है ना कल हम application में switch हो जाएगे chemistry वाले teacher एक और video YouTube पे लेगे फिर वो भी application में switch हो जाएगे है ना कल lecture का time same ही है बिटा 8 बज़े ही है थोड़ा आगे पीछे करना है तो कर सकते हैं क्योंकि कल मेरे को एक ही ब्याच्छा तो अगर थोड़ा जल्दी करना है तो हम कर सकते हैं साड़े छे से साड़े पांच से साड़े छे साथ बज़े का setting करेंगे ऐसा कुछ करेंगे चल्ब थोड़ा जल्दी कर देंगे ना ऐसा होगा तो थोड़ा जल्दी करके group में आपको बता देगे ठीक मिलते है कल के session में bye